हलो इवरिवन जैसा कि हम सब जानते हैं कि एगनु के तरफ से फाइनल येर वाले स्टूड़न्स के लिए एक्जाम होगा या नहीं होगा इसके लिए सर्कुलर आ चुका है बट फर्स्ट येर और सेकेंड येर वालों के लिए अभी तक उन्होंने कुछ क्लियर नहीं किया है सो ये जो आर्टिकल मैं अभी आपको दिखाने वाली हूँ उसमें बताया गया है कि एगनु के ओफिशियल्स 21st जुलाइक के बाद ये सारे डाउट स्टूड़न्स के क्लियर कर देंगे इसमें लिखा हुआ है कि जिसने भी ये आर्टिकल पब्लिश किया है उनकी बात एक हायर ओफिशियल्स से हुई थी जो कि इगनु के मेंबर है सो उन्होंने बताया कि यहां पर आप देखो लाक्स ओफ नॉन फाइनल ये स्टूड़न्ट अफ इंद्रा गांधिर नैश्टल ओपन यूनिवर्सिटी लिकिन मैं आप लोगों को एक और बात बता दूँ कि इगनु में प्रोमोट तो स्टूड़न्ट विना एक्जाम के भी हो जाते है ना लाइक अभी आप लोगों ने एक्जाम नहीं भी दिया है फिर भी आप थर्ड येर का रेजिस्ट्रेशन करा रहे हो या जो फॉर्स्ट येर में वो सेकेंड येर का रेजिस्ट्रेशन करवा रहे है तो आप तो प्रोमोट अल्रेडी हो गए हो सेकेंड येर और थर्ड ये बट यहां पर जो question है वो यह है कि whether आपका exam होगा या नहीं होगा कितने student ऐसे होते हैं जो जुलाई में admission लेते हैं बट वो जून में exam ना दे करके December में देते हैं सो इगनु इस thinking about कि शायद वो आपका exam December में conduct करा है या फिर कोई alternate तरीका ढूंडे तो further अगर हम इस article में देखे तो यहां पर लिखा हुआ है कि final year student के लिए तो इगनु ने already एक circular issue कर दिया है जिसमें उन्होंने बताया है कि वो first week of September में final semester या final year वाले student के exam conduct करवाएंगे और जैसा कि मैंने अभी आपको promotion के बारे में बताया कि student first year और second year की तो already promote हो जाते है second year में तो वही यहां पर लिखा हुआ है कि in IGNU there is automatic promotion for student to the next year लेकिन condition क्या होती है कि आपने जो code select किया है वो आप आने वाले exam में पूरी तरीके से उसको complete करोगे तब ही आपका grade card complete show होगा और आपके result आएंगे so main query तो यही है ना कि वो लोग हमें marks देंगे और फिर promote करेंगे या सिर्फ promote करेंगे बिना marks दिये हुए so यह सारी doubts के बारे में हमें clearance मिलेगी 21st July की बाद COVID-19 की वज़े से पूरी यूनिवर्सिटी में एक mess create हो गया है सब लोग कुछ न कुछ मित बना रहे है कि exam conduct होंगे नहीं होंगे बट एकनों की तरफ से अभी official notification आना बाकी है सो आप लोग अपने तयारी पूरी रखो क्योंकि knowledge कभी भी waste नहीं होती है exam होगा very good अगर नहीं हुआ तो भी आपके पास knowledge तो होगी न सो इगनू की तरफ से अगर further कोई update आती है तो मैं आप लोगों को ज़रूर इंफर्म करोंगे इसके लिए आप अगर चाहू तो मेरे चैनल को subscribe कर सकते हो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना thank you